वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, good morning. Welcome you all to Study for Civil Services. और आज अपनी डेट 28 दिसंबर हो गई है। 28 दिसंबर के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को देख लेते हैं। बाकी आपके सामने ये है पेड ग्रुप, इसको भी आप इजीली कभी भी ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल भी है हमारा, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो, उससे भी आपको फायदा मिलेगा। बाकी देखो आर्टिकल्स हमारे पास ये वाले पांच है। अभी जो फिलहाल टेलीकम्युनिकेशन बिल आया है वो आर्म्ड फोर्सेस से जुड़ी हुई एक ट्रिब्यूनल बनाई गई है, हाउथी बहुत ज्यादा न्यूज में चल रहा है, कोलंबो सिक्योरिटी और रेयर अर्थ मेटल को एक्सपोर्ट किया गया। मोस्टली ये वाले करंट अफेयर्स हमारे प्रीलिम्स के लिए नहीं, मेंस के लिए जाएंगे। जैसे पहला है टेलीकम्युनिकेशन बिल। अब टेलीकम्युनिकेशन बिल जो है पुराने लॉज को, जैसे मैंने आपको बताया था कि क्रिमिनल लॉज नए तीन आए हैं, रिप्लेस किया गया है, बताया था ना। सेम उसी टाइप में टेलीकम्युनिकेशन बिल भी यहाँ पर पुराने तीन laws, telegraph act, telegraphy act of 1933, telegraph wires act 1950 को रिप्लेस करके आज के टाइम के जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उनका लाइसेंस मिलना, परमिट मिलना, उसको इजी करने के प्रोसेस से वायरलेस नेटवर्क्स के लिए बनाया गया है। तो अभी ये वाला बिल भी पास हो चुका है, प्रेसिडेंट की मंजूरी के लिए है ये वाला बिल। तो ये वही है जिसमें टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क्स जो होते हैं उनके लिए यहाँ पे पूरा स्पेक्ट्रम, उनका पूरा broadband infrastructure, private public cables किस तरीके से रहेंगे, इमरजेंसी मेजर्स कैसे रहेंगे इनकेस कभी भी किसी का टेलीकम्युनिकेशन में कभी कोई नेटवर्क सिक्योरिटी का प्रॉब्लम आ जाता है, मान लीजिए कोई ऐसा मैसेज या ऐसा कुछ हो जाता है जिसको इंटरसेप्ट करने की जरूरत है, तो उस समय क्या चीजें रहेंगी, उस सब बिल में, इस बिल में ये सब चीजों के बारे में बताया गया। और इसमें टेलीकम्युनिकेशन में हर चीज को इंक्लूड किया है। ओटीटी प्लेटफॉर्म्स जो होते हैं, ओटीटी आपको पता है सबको, ओवर the top कहते हैं, जैसे WhatsApp, Telegram, email services, Gmail services हो गया। उसके अलावा हमारी जो और सर्विसेज होती हैं, नेटफ्लिक्स, अमेज़न, डिज्नी हॉटस्टार, सबको यहाँ पे किया गया। मतलब टेलीकम्युनिकेशन वो एक प्रोडक्ट जो किसी भी तरीके से कनेक्टेड है, रेडियो, ऑप्टिकल, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, वायर के थ्रू, वायरलेस के थ्रू, किसी भी तरीके से कनेक्टेड है, जो कि इंटरनेट के थ्रू चल रहा है, वो सब कुछ टेलीकम्युनिकेशन का पार्ट है। तो यहाँ पे लाइसेंस लेना जो है ना, वो यहाँ पे एक प्रॉब-, एक तरीके से एक चीज लेकर के आई है कि इसमें जो भी टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज हैं उनको भारत की सरकार से पहले एक लाइसेंस ऑब्टेन करना होगा, ठीक है, ऑथराइजेशन लेना होगा। और वो अगर ऑथराइजेशन नहीं लेते हो तो आपको 2 करोड़ या 3 साल की जेल भी हो सकती है।
आप ये रीड कर सकते हो, वैसे तो सारा कुछ लिखा हुआ है। इस बिल में जिसका फर्स्ट शेड्यूल है वो उसमें यही लिखा है कि ऑक्शन के थ्रू जो है एडमिनिस्ट्रेशन प्रोसेस चलेगा जिसके थ्रू ये सब कुछ दिया जाएगा। और इसी में ही जो है सारे सैटेलाइट्स वगैरह के बारे में भी लिखा हुआ है। पब्लिक ब्रॉडकास्टिंग, डिजास्टर मैनेजमेंट होता है, नेशनल सिक्योरिटी के समय क्या-क्या पॉइंट्स को फॉलो अप किया जाएगा। बिल्स पे कई लोगों का यहाँ पर आर्ग्यूमेंट भी है कि इतना बड़ा अगर आप एक लीगल आर्किटेक्चर बना लोगे तो इंटरनेट शटडाउन के लिए क्या बताया आपने? समझ रहे हो कि इंटरनेट अगर शटडाउन हो जाता है तो क्या हमारे पास प्रॉब्लम्स, मतलब हम क्या सोल्यूशन निकाल सकते हैं उसमें। तो इंटरनेट शटडाउन के लिए यहाँ पे कुछ नहीं बताया है। तो एक तो ये वाली प्रॉब्लम हो गई, इंटरनेट शटडाउन के लिए कोई एक सॉल्यूशन नहीं दिया है। और उसके बाद यहाँ पर ये बताया है कि हर एक आइडेंटिफिक-, आइडेंटिफिकेशन के लिए आपको बायोमेट्रिक, बायोमेट्रिक क्या होता है कि आपको अंगूठा, अपनी आँखें, अपने इसको सब लगाना होता है। तो टेलीकम्युनिकेशन जो भी यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे वो उस तरीके से करना होगा। और मान लीजिए कोई पर्सन यहाँ पे अपनी फॉल्स इन्फॉर्मेशन दे देता है, विसल ब्लोअर्स होते हैं ना जो फॉल्स इन्फॉर्मेशन देते हैं, जर्नलिस्ट भी होते हैं, तो इस तरीके से उनके ऊपर जो है वो एक अमाउंट भी यहाँ पे लगाया गया है, भारी उपदंड एक लाख रुपए तक का लगाया गया है। और इसी में आगे चैप्टर फोर में इमरजेंसी के लिए भी बोला गया है कि मान लीजिए कभी नेशनल सिक्योरिटी का कोई इंटरसेप्ट मैसेज हो जाता है, व्हाट्सएप पे शेयर होता है या कहीं पर भी शेयर होता है, कोई वायरस एंटर कर जाता है, जैसे कि अभी बहुत न्यूज में चल रहा था इजरायली का पेगासस स्पाईवेयर, तो वो स्पाईवेयर आ जाता है, मोबाइल फोन्स को टारगेट कर देता है, सर्विलेंस में आ जाता है, मिनिस्टर्स के फोन में चला जाता है, हमारे सिस्टम को हैंग कर देता है। उस समय भी यहाँ पर चैप्टर नंबर फोर में उसके बारे में भी सारी प्रोविजंस को लिखा गया है कि नेशनल सिक्योरिटी और पब्लिक इंटरेस्ट में क्या चीजें हो सकती हैं। क्लियर एवरीवन? तो ये सब बिल्स में ये सब बताया गया है। इंडस्ट्री रिसेप्शन बताया गया है कि इस बिल में जो है वो एक तरीके से यूनिफॉर्मिटी लेके आए जा रहे हैं। इंडियन स्पेस एसोसिएशन ने यहाँ पे सैटेलाइट बेस्ड कम्युनिकेशन नेटवर्क्स के बारे में भी बात करी है। जितने भी और यहाँ पर एक्सपर्ट्स और ऑर्गेनाइजेशन है, Signal Foundation, Internet Freedom Foundation, Internet Press Institute, इन सबने भी टेलीकॉम मिनिस्टर को लिखा है कि यहाँ पर सर्वेलेंस हमारे ऊपर मैसेजेस के ऊपर इतनी ज्यादा ना रखी जाए। अगर आप यहाँ पर इतना ज्यादा सर्वेलेंस रखेंगे तो उससे ऑनलाइन सेफ्टी एंड प्रिवेसी का सबसे बड़ा इशू हो सकता है। तो ट्रांसपेरेंसी को और ज्यादा इंक्रीज करके अगर सिक्योरिटी को यहाँ पर बनाया जाए तो एक नया बिल, जो ये बिल लेकर के आया गया वो और ज्यादा बेटर हो सकता है, राइट। और इसमें सबसे बड़ा इशू इस बिल में ये है कि इसमें इंटरनेट शटडाउन के ऊपर कोई भी मेजर्स नहीं बताए गए हैं। तो इसके लिए स्पेशली जो हमारी पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी होती है जो कि इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी पे रहती है, स्टैंडिंग कमेटी जो कि वन ईयर के लिए स्पेशली बनाई जाती है, lok sabha और rajya sabha के मेंबर्स इसमें मिक्स होते हैं, वो यहाँ पर इंटरनेट शटडाउन, क्योंकि इसका काम ही है इंफॉर्मेशन और टेक्नोलॉजी के ऊपर सारी चीजों को बताना, तो इस चीज के लिए इंटरनेट शटडाउन के ऊपर बताने की जरूरत है। इंटरनेट शटडाउन का रीसेंट डेटा जो है वो निकाला गया था, मैंने पिछले लेक्चर्स में भी कवर कराया था कि सबसे ज्यादा इंटरनेट शटडाउन कौन सी स्टेट्स ने अब तक फेस किए हैं। ठीक है, पूरे इंडिया में किस किस किसने सबसे ज्यादा फेस किए हैं। First one is Jammu Kashmir due to the militant terrorist activities, वहां पे ये शटडाउन हुआ। Second number is Rajasthan because of paper leaking, and third number is Gujarat. तीन स्टेट्स हैं जिसने मैक्सिमम इंटरनेट शटडाउन को अभी तक फेस किया है, मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स। ठीक है, ड्यूरेशन की बात नहीं हो रही, ड्यूरेशन तो ऑब्वियसली जम्मू कश्मीर का ज्यादा है, नंबर ऑफ टाइम्स भी जम्मू कश्मीर का ही ज्यादा, राइट। इसके बाद बढ़ते हैं सेकंड आर्टिकल, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ट्रिब्यूनल्स का सेटअप होना। मैंने कई बार अपनी वीडियोस में, पॉलिटी की वीडियोस में ये बार समझाया है, एनजीटी, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, राष्ट्रीय हरित ट्राइब्यूनल, प्राधिकरण भी कहते हैं इसको। तो ये जो है सेम जैसे ग्रीन ट्रिब्यूनल एनवायरमेंट पर्पस के लिए बनाई जाती है, सेम ऐसे ही आर्म्ड फोर्सेस के लिए भी एक ट्रिब्यूनल का सेटअप किया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर डायरेक्शन दे करके इसको बनवाया है। ये जितनी भी ट्राइब्यूनल वाली बॉडी है, किसी भी बॉडी के पीछे अगर ट्रिब्यूनल ट्राइब्यूनल लिखा है, पहली बात तो ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 262 के अकॉर्डिंग बनाई गई है। एज पर दी कॉन्स्टिट्यूशन ये चीजें की जा सकती हैं। सुप्रीम कोर्ट डायरेक्शन देता है और हाई कोर्ट भी दे सकता है। इस वाले केस में सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दी है। Even in the case of NGT supreme court ने ही डायरेक्शन दी थी इसको बनाने के लिए 2010 में, आज भी एग्जिस्ट करती है। तो अब यहाँ पर जो आर्म्ड फोर्सेस की या फिर एनजीटी कोई भी ट्रिब्यूनल बनाई जाती है वो क्वासी जुडिशियल बॉडीज होती हैं, जिसे हिंदी में कहते हैं अर्ध न्यायिक निकाय। क्या मतलब होता है इनका? क्वासी कहीं पर भी वर्ड आएगा पूरी पॉलिटी में, इसका सीधा सा मीनिंग होगा सेमी, आधा। तो क्वासी जुडिशियल बेसिकली एक ऐसी बॉडीज होती हैं जिनके पास सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जैसी पावर तो नहीं होती कि वो प्रॉपरली पनिशमेंट दे सकते हैं, फाइन सब कुछ कर सकते हैं। जैसे सुप्रीम कोर्ट तो यार फांसी की सजा भी दे सकता है, किसी डिसीजन को नल एंड वॉइड भी कर सकता है, लेकिन ये बॉडी आधे तरीके से सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की तरह काम करती है। मतलब फाइन लगा सकती है ये आपके ऊपर, पेनल्टी लगा सकती है ये सरकारों के ऊपर, जैसे अभी, अ, जो है हरियाणा की सरकार पे लगाया है, ठीक है, उसके अलावा उड़ीसा की सरकार पे लगाया है, राजस्थान की सरकार पे लगाया है, जो पेनल्टी लगाते हैं कि भाई इन्होंने एनवायरनमेंट का ध्यान में रखते हुए इस चीज को नहीं ध्यान दिया, या किसी नदी के ऊपर इन्होंने गलत काम करने को यहाँ पर मंजूरी दे दी, माइनिंग एक्टिविटीज करवा दी, तो उस तरीके से ये सरकारों के ऊपर फाइन लगाती है, पेनल्टी लगाती है और उसको ठीक करने के सॉल्यूशंस देती है। इनके पास ये सजा, ये अधिकार नहीं होता कि ये जाकर के किसी भी, अ, स्टेट के ऊपर या पर्सन के ऊपर या किसी भी एक्स वाई जेड के ऊपर उसको फांसी की सजा दे दे, ऐसा कुछ प्रावधान उनके पास नहीं होता। तो आधे तरीके से अपनी बाउंड्री में रहते हुए, अपने निर्धारित सीमा में रहते हुए ये काम कर सकते हैं, उसे कहते हैं ट्रिब्यूनल्स, अधिकरण या प्राधिकरण भी कहते हैं। तो यहाँ पर डिफेंस को और ज्यादा रेगुलराइजेशन करने के लिए एक आर्म्ड फोर्सेस ट्रिब्यूनल का सेटअप हुआ है, जो कि ऑलरेडी एक एक्ट आया था 2007 में, उसके तहत बनाई गई है। किसने पास किया होगा एक्ट है तो पार्लियामेंट ने। इसके हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है, स्टैट्यूटरी बॉडी है, विधानिक निकाय, मैंने कई बार बताया हुआ है। स्टैट्यूटरी बॉडी वो बॉडी होती है जो कि पार्लियामेंट ने किसी एक्ट के तहत पास की होती है। मेन बेंच इसकी दिल्ली में ही लोकेटेड है। इसके पास क्या काम होता है, ये ट्रिब्यूनल कभी भी किसी पर्सन को कोर्ट मार्शल किया गया है, ठीक है, जो डिफेंस का पूरा जो कोर्ट है उसने अगर किसी भी पर्सन को एक्स वाई जेड के तरीके से किसी ने देशद्रोह किया है, किसी ने आदेश का पालना नहीं किया है, कोर्ट मार्शल किया गया है, तो उस कोर्ट मार्शल के अगेंस्ट उस पर्सन के पास भी तो अधिकार होगा ना कि वो भी आगे चल करके अपने कोर्ट मार्शल के अगेंस्ट बोल सकता है, तो वो जाएगा कहाँ पर, अब आर्म्ड फोर्सेस ट्रिब्यूनल के अंदर। तो इसके पास पावर होती है किसी भी डिसीजन को नल एंड वॉइड करने की related to armed forces only. Court martial में अगर कुछ भी दिया गया है ना, तो उसको दोबारा से रीचेक करने के लिए, उस ऑर्डर को देखने के लिए, उस डिसीजन को, उस जो भी इसको दंड दिया गया उसको देखने के लिए दोबारा से यहाँ पर चेक करने की पास इनकी पावर होती है। इवन ये बेल तक भी प्रोवाइड कर सकते हैं किसी भी, लेकिन ये सब मिलिट्री पर्सन के लिए, नॉर्मल पर्सन के लिए नहीं है, सिविलियंस के लिए ये राइट अलाउ नहीं है, ठीक है भाई। तो इसमें भी यहाँ पर ये बात आपको क्लियर होनी चाहिए। और आर्टिकल 226 में भी, जैसे हमारे आर्टिकल 32 में सुप्रीम कोर्ट के पास एक पावर होती है, वो रिट्स एक्सरसाइज कर सकती है। कितने टाइप के रिट्स होती हैं अपने पास? पांच। इन पांचों का सीक्वेंस तक पूछा जा सकता है, तो सीक्वेंस में ही याद करनी है। पीडीएफ में सीक्वेंस में ही लिखा गया है habeas corpus, mandamus, prohibition, quo warranto and certiorari, ठीक है। नहीं, ये सीक्वेंस में नहीं है, यहाँ मिस्टेक हो गया, ये सीक्वेंस में नहीं है। पहले है हेबियस कॉर्पस, फिर आती है मैंडमस, फिर आती है सब, फिर इसके बाद आएगी प्रोहिबिशन, फिर आती है सर्शियोरारी और फिर आती है कोवरंटो। यहाँ पर ना लास्ट में यहाँ पर मिस गलत हो गया, ठीक है, ये पीडीएफ में आगे पीछे कर दिया। ये सीक्वेंस भी यूपीएससी ने सीएपीएफ के एग्जाम में पूछा था कि what is the sequence of the writs as they appear in article 32 and article 226। देखो रिट सेम ही है, आर्टिकल 32 में सुप्रीम कोर्ट जो है रिट्स को एक्सरसाइज करता है और आर्टिकल 226 में हाई कोर्ट एक्सरसाइज करता है, ठीक है। रिट्स के नाम सेम है, काम सेम है, बस हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट है तो पावर का थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। सुप्रीम कोर्ट पूरे इंडिया के लिए कर सकता है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन हाई कोर्ट से ज्यादा होता है।
टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन का मतलब क्या होता है? टेरिटरी वाइज की बात करें तो टेरिटरी ऑब्वियसली किसकी ज्यादा होगी? सुप्रीम कोर्ट की, बिकॉज सुप्रीम कोर्ट पूरे इंडिया में एक है, जबकि हाई कोर्ट पूरे इंडिया में कितने हैं? कमेंट बॉक्स में बताइए, ठीक है। ऑप्शन दे देती हूँ मैं, 25, 26, 27 या 28। कितने हाई कोर्ट्स हैं? Total number of high courts in India. Simple सा क्वेश्चन है बहुत ही, जो भी एग्जाम यूपीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहा है उसको ये क्वेश्चन का आंसर जरूर ही पता होगा, ठीक है भाई। तो हाई कोर्ट जो है वो यहाँ पे रिट्स को इशू कर सकता है पार्ट थर्ड में लिखी किसी भी चीज के लिए। पार्ट थर्ड क्या है? फंडामेंटल राइट्स, उसमें, और इवन पार्ट थर्ड के अलावा भी, क्योंकि आर्टिकल 226 पार्ट थर्ड के दायरे से बाहर आता है। ये मैंने कई बार अपनी वीडियोस में पहले भी एक्सप्लेन किया है, ये छोटा सा टॉपिक था, कई बार रिट्स के मामले में ये चीज एक्सप्लेन की हुई है। नेक्स्ट, ये वाला आर्टिकल मैंने जो है पिछले हफ्ते कवर किया था, अब इसमें थोड़ी सी नई न्यूज आई है तो मैं और ज्यादा कवर कर रही हूँ। मैंने आपको बताया था हाउती लोगों ने यमन में, याद है यमन बताया था, रेड सी में अटैक हुआ, अटैक करा उन लोगों ने, जो एक हाउथी लोग हैं, ये मुस्लिम की एक ब्रांच शिया, शिया के एक जो है एक ग्रुप है जो कि अटैक करे हैं रेड सी से पास होने वाली सारी कमर्शियल शिप्स के ऊपर, बहुत सारी शिप्स के ऊपर उन्होंने अटैक करा। अब आपको पता है कि Red Sea, Suez Canal, Panama Canal, ये कुछ ऐसे कैनाल्स हैं जो कि बिजिएस्ट कहलाते हैं। इवन इंडिया का ट्रेड भी रेड सी से होते हुए Suez Canal, Mediterranean Sea and then Europe तक जाता है। तो यहाँ पर अगर कभी भी शिप्स के ऊपर अटैक होता है, चाहे वो किसी भी कंट्री को, डजेंट मैटर, लेकिन अगर कोई अटैक होगा तो ट्रेड पर तो इम्पैक्ट पड़ेगा ना, और बाकी शिप्स भी आने से डरेंगी वहां पर अटैक हो रहा है तो। तो यमन जो है वो बिल्कुल ही पास पड़ता है रेड सी के, बॉर्डर शेयर करता है उससे। तो वहां पर एक हाउती ग्रुप ऑफ पीपल है, शिया ग्रुप, वो यहाँ पर जो है अटैक कर रहे हैं। अब बात ये मैंने आपको समझाया था कि अटैक कर क्यों रहे हैं। अटैक इसलिए कर रहे हैं बिकॉज अभी जो यहाँ पर इसराइल और गाजा के बीच में जो अटैक चल रहा है, ऑलरेडी हमास अटैक वाला जो चल रहा है, उसमें यूएस किसका सपोर्ट कर रहा है? यूएस इसराइल का सपोर्ट कर रहा है। इसराइल ने जो गाजा पे बॉम्ब फेंका था, पर पहले तो गाजा ने ही अटैक शुरू किया था ना इसराइल पर, हमने ये पूरा भी कवर किया है पहले। तो उस तरीके से लोगों ने यूएस के अगेंस्ट, यहाँ पर यमन के ग्रुप ने यूएस के अगेंस्ट अपना गुस्सा दिखाने के लिए रेड सी पे आने वाली शिप्स पे अटैक कर, जिसकी वजह से रेड सी की और कंट्रीज भी जो रेड सी को बॉर्डर करते हैं, जैसे कि सऊदी अरेबिया, ठीक है, अ, सोमालिया, ये सब कंट्रीज भी यहाँ पर और ज्यादा गुस्से में आ गई हैं कि वो because they are in support of Gaza, Hamas के सपोर्ट में है, ठीक है। तो इस तरीके से ये एक और अभी न्यूज इसमें आई है जिसमें और ज्यादा अभी अटैक्स बढ़ गए हैं पहले से ज्यादा। तो हाउथीज जो हैं वो उसी स्ट्रेट के पास, वहां पे एक पास पड़ती है बाब अल मंदेब स्ट्रेट, वहां पे पड़ती है। ये वाली जो बाब अल मंदेब है ये मैं अपने दिसंबर के प्लेसेस इन न्यूज का जो आर्ट टॉपिक है उसमें कवर अप करूंगी। और एक और बात बता दूं मैं, study for civil services के चैनल पे प्लेसेस इन न्यूज के नवंबर मंथ के जो है प्लेसेस वो कवर अप करवाए हैं मैंने। इसमें से उसमें मैंने कम से कम आठ नए आर्टिकल्स कवर कराए, आठ नई प्लेसेस जो न्यूज में थी वो कवर कराई है। ज्योग्राफी, तो जो भी ज्योग्राफी ऑप्शनल है या जो भी बच्चा प्रीलिम्स की तैयारी कर रहा है वो उस प्लेसेस को जरूर कवर करे Current Affairs की, ठीक है। बाकी सितंबर और अक्टूबर की भी एक या दो दिन में पब्लिक कर दी जाएंगी, ठीक है। नवंबर की कंप्लीट कर लो। दिसंबर में ये बाब अल मंदेब स्ट्रेट, गाजा स्ट्रिप, गाजा पट्टी जिसे कहते हैं, उसके बाद रेड सी कौन बॉर्डर करते हैं, क्योंकि ये टॉपिक्स न्यूज में है, तो मैं दिसंबर का जो जनवरी में पब्लिश हो जाएगा उसमें इस पूरे आर्टिकल को कवर करती हूँ, ठीक है। अभी अपने पास मैप नहीं है इसके अंदर तो समझाना मुश्किल है, थोड़ा सा वेट करना, मैप में समझाऊंगी इस पूरे को। तो होती हाउतीज ने यहाँ पर क्या करा, यमन वाले, उन्होंने यहाँ पर उनके पास ड्रोन्स हैं। अब ड्रोन से अटैक करना बड़ा आसान हो गया उनके लिए। उनके पास इवन बैलिस्टिक मिसाइल्स भी हैं, शॉर्ट रेंज की हैं लेकिन बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, और वो गाइडेड नहीं है। दूसरी बात बता दूं, वो गाइडेड मिसाइल्स नहीं है, नॉन गाइडेड मिसाइल्स की कैटेगरी में आती है। तो ये सब उन्होंने बहुत इजीली टारगेट करके, नेविगेशन करके उस स्ट्रेट से आने वाली सबके ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया और बहुत ज्यादा ट्रैफिक लग गया। अब, अब जब शिप को, एक शिप को उस रास्ते से निकल जाना है उस समय तक उस पर अटैक हो चुका है, एक तो सामान की भी चिंता हो गई, बाकी और शिप्स ने भी बहुत ज्यादा टाइम लेना शुरू कर दिया, ठीक है। और ये रास्ता बहुत छोटा है, ठीक है। ये वाला जो रास्ता पड़ता है रेड सी का, काफी ज्यादा अपने को कम परसेंटेज में, मतलब कम आवर्स में पहुंचा देता है, जबकि अगर हम पूरा साउथ अफ्रीका क्रॉस करते हुए केप टाउन से आएंगे तो वो रास्ता बहुत ज्यादा लंबा पड़ जाता है, ठीक है, शिप्स के लिए। पूरा का पूरा अरेबियन सी क्रॉस करते हुए, then Indian ocean cross करते हुए अटलांटिक ओशन की तरफ जाना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ये आप रीड करो इधर, ये सिंगापुर में ही अगर जाना है रॉटरडैम तक, रॉटरडैम कहाँ पे है, नीदरलैंड्स। तो सिंगापुर से नीदरलैंड्स जाने के लिए यूरोप के रास्ते से जाना पड़ेगा, वो 8301 नॉटिकल माइल्स है। अगर केप टाउन से होते हुए जाएंगे तो 11,000, करीब 12,000 पड़ जाएगा। तो ये extra cost, extra fuel, extra money को लेगा, ठीक है। तो यही है कि अगर लंबे समय तक के लिए रेड सी पे प्रॉब्लम रहेगी तो हमारी ग्लोबल इकोनॉमी पे कहीं ना कहीं इंपैक्ट पड़ेगा ही पड़ेगा। अब इस पे अगर मान लो हाउती ने अटैक कर दिया तो उस पे यूएसए क्या कर रहा है, यूएसए अरब इसमें क्या कर रहे हैं, तो यूएसए ने भी अपनी एक फोर्स बना ली है इसके ऊपर कि भाई ऐसा हम तो करेंगे, ठीक है। लेकिन जितनी भी रेड सी कंट्रीज हैं वो ये बोल रहे हैं कि भाई हमको तो यहाँ से जितना भी, जब इतना ज्यादा ट्रैफिक लेकर आ रहे हो, ये सब कर रहे हो, हमको तो चाहिए यहाँ पर रेवेन्यू तगड़ा। उन्होंने सीधा बोल दिया कि हमें तगड़ा रेवेन्यू चाहिए इसके लिए।
ठीक है, यूएस और जितने भी लोग हैं जो यूएस के सपोर्ट में, उन सबने बोल दिया कि भाई इसमें हम लोग और नेवल रिसोर्सेज को बनाकर हम इस टारगेटिंग को और इन सब चीजों को रोकने को तैयार है, हम लोग यहाँ पर जो हाउथी टारगेट्स कर रहे हैं इसका मुंह तोड़ जवाब देने को तैयार है। तो ये वही बात है ना, यहाँ पे और ज्यादा नई नई चीजें बन के आने लगी। इंडिया भी यहाँ पर क्या कर रहा है, इंडिया भी यहाँ पर अभी जो है इस चीज के लिए तैयार है। यहाँ पर इंडिया और येमेन, मतलब हाउतीज येमेन में रहते हैं, तो इंडिया ने येमेन को यहाँ पर पहले के टाइम पे बहुत सपोर्ट किया है, बहुत सारे हम लोगों ने ऑपरेशंस में परफॉर्म करके वहां पे अर्थक्वेक और फ्लडिंग को रोकने के लिए काफी परफॉर्म करे हैं, फूड और मेडिकल सप्लाई वहां पर दी है, मेडिकल ट्रीटमेंट्स दिए हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम, मतलब हमारे उनके साथ रिलेशन अच्छे रहे हैं, प्रॉब्लमेटिक नहीं रहे हैं, समझ गए। तो इस तरीके से है। कल को और कोई नया न्यूज आएगा इसके ऊपर तो I will definitely tell you कि हाउती अटैक्स और ये सारी चीजें कैसे हैम्पर करती हैं या क्या होता है, ठीक है। अभी ये वाली न्यूज थी, इसको कवर करिएगा अच्छे से। चलो अगला आता है Colombo security enclave. Colombo is in, where is Colombo? Colombo is in Sri Lanka. तो कोलंबो सिक्योरिटी एनक्लेव का सीधा सा मीनिंग है जो कि इंडियन ओशन, अब कोलंबो श्रीलंका में है तो श्रीलंका कहाँ पड़ता है? इंडियन ओशन पे। तो इंडियन ओशन का पूरा एक तरीके से सिक्योरिटी को रखने के लिए एक कोलंबो सिक्योरिटी एनक्लेव बनाया गया ताकि इंडियन ओशन में चाइना के ग्रोइंग प्रेजेंस को रिड्यूस किया जा सके। इंडिया भी पूरे तरीके से अपनी नेवी को तैयार करके वहां पे सर्विलेंस करने की तैयार है। हमारे जितने भी आईएनएस थे, अभी तक की सबसे बड़ी आईएनएस कौन सी रही है? आईएनएस अरिहंत। अरिहंत और जितने भी और हैं, आईएनएस सतपुरा, आईएनएस कलकत्ता, आईएनएस सताद्री, ये सबको जो है नेवल असेट्स में इंडिया ने एनहांस करके सर्विलेंस कैपेबिलिटीज को बढ़ाया है, so that we can have a good radar techniques, we can see कि कौन सी शिप कहाँ से क्रॉस हो रही है। तो उसी के लिए एक कोलंबो सिक्योरिटी एनक्लेव है ताकि इंडियन ओशन में कोई प्रॉब्लम ना हो। इसमें जितनी भी इंडियन ओशन को सराउंड करने वाली कंट्रीज हैं, नाम आपको पता होनी चाहिए, इंडिया, मॉरिशस, श्रीलंका, बांग्लादेश, सेशल्स, ये सारी कंट्रीज इसमें आती हैं। और इसमें अब यहाँ पर मालदीव्स थोड़ा सा पीछे हट गया बिकॉज मालदीव्स में जो गवर्नमेंट आई है वो एंटी इंडिया गवर्नमेंट है, they are not supporting Indian government. Even Maldives ने इंडियन गवर्नमेंट को ये तक बोला था कि भाई जितने भी आपकी armed forces, paramilitary forces Maldives में डिप्लॉय है उनको वापस बुलाओ, और वहां पर क्विट इंडिया, आउट इंडिया के नारे तक लगे हैं। ये मैंने बताया था पहले के लेक्चर्स में भी, इंडिया और मालदीव्स में, ठीक है। तो इंडिया ने इसके ऊपर अभी तो कोई जवाब नहीं दिया था। और अभी इंडियन ओशन के अंदर जो है इंडिया और मालदीव्स के सबसे बड़े टेंशन आ रहे हैं, जबकि मालदीव्स को सबसे बड़ा टूरिज्म इंडिया ही प्रोवाइड करता है। स्टिल मालदीव्स जो है वो प्रो चाइना होके एंटी इंडिया की तरफ होते जा रही है।
ठीक है, और इंडिया जो है वो अपना सबसे ज्यादा सपोर्ट किसको कर रही है? मॉरिशस, सेशल्स, बांग्लादेश, इनको सपोर्ट काफी ज्यादा करती है। तो हमारे कोलंबो सिक्योरिटी एनक्लेव जो है, पहला तो क्वेश्चन यहीं से बनेगा, कोलंबो सिक्योरिटी एनक्लेव है क्या चीज, तो that is clear ना, वो इंडियन ओशन को सिक्योर करने के लिए पूरा एक रीजन बनाया गया। दूसरा क्वेश्चन कि इसमें चाइना का इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है, क्यों, कैसे इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है? मैंने कई बार अपने लेक्चर्स में इस बात को भी आपको बताया है कभी-कभी कि जो चाइना है वो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू जो है पहले तो श्रीलंका में एंटर किया, फिर पाकिस्तान में, फिर बांग्लादेश में। अब इंडिया में एंटर नहीं कर सकता, क्यों? क्योंकि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का पार्टिसिपेंट इंडिया है ही नहीं। इंडिया ने बीआरआई प्रोजेक्ट को कभी सपोर्ट नहीं करा because ये चाइनीज इन्वेस्टमेंट रहेगी और कभी भी ये प्रोजेक्ट होगा, इसमें जो डेवलपमेंट होगी, इंफ्रास्ट्रक्चर बनेंगे, कॉरिडोर्स बनेंगे, वो सब में चाइनीज पीपल को एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, जैसे पाकिस्तान में भी हो रहा है। इस बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू एक कॉरिडोर बन रहा था, CPEC, CPEC, China Pakistan economic corridor. Kashgar China का है, ग्वादर पाकिस्तान का है, वहां से एक रास्ता तैयार हो रहा था दोनों के बीच में इकोनॉमिकली। अब हुआ क्या, ये शुरुआत हुई पाकिस्तान से। पाकिस्तान का बलूचिस्तान जो रीजन है वहां पर ये सब लोगों ने अपनी इन्वेस्टमेंट्स करनी शुरू करी और हुआ ये कि वहां के लोगों को एम्प्लॉयमेंट नहीं मिला, वहां पे सारी चाइनीज आर्मी, चाइनीज पीपल दिखने लग गए। तो बलूचिस्तान जो है मतलब पाकिस्तान के लोगों ने इसका रिवोल्ट करना शुरू किया कि जैसे श्रीलंका का हाल हुआ है, फाइनेंशियल इमरजेंसी बिक गया, उसी प्रकार से हम लोग भी इस तरीके से हो जाएंगे। So we don't want China, Chinese person to work in Pakistan. तो इस तरीके से ये प्रोजेक्ट अभी रुका। तो ये सब जो इन्वेस्टमेंट हो रही है ना चाइना की, पूरा का पूरा इंडियन ओशन के उसमें, वहां पर इसको स्टॉप करने की जरूरत है। क्लियर हुआ? तो security, Colombo security and conclave हमें पता होना चाहिए, ठीक है। लास्ट आर्टिकल है rare earth metal exports banned. China जो है सबसे ज्यादा rare earth metal, rare metals क्या होते हैं, जो कि बहुत कम जगह पे बहुत कम और बहुत बेनिफिशियल होते हैं, लेकिन मिलते कम है। तो सबसे बड़ा जो रेयर अर्थ मेटल्स होते हैं उसमें सबसे बड़ा एक्सपोर्टर, प्रोसेसर, प्रोड्यूसर सब कुछ कौन है? चाइना। चाइना ने यहाँ पर क्या बोल दिया कि इन सब पे मैं बैन लगा रहा हूँ, मैं इसका एक्सपोर्ट ही नहीं करूंगा। एक्सट्रैक्ट करेंगे हम लोग अपने रीजन से, लेकिन वो अपने ही देश में रखेंगे, हम उसको जो है बाहर एक्सपोर्ट करना बंद कर रहे हैं। जबकि रेयर अर्थ मेटल्स का इस्तेमाल आज के टाइम पे सबसे ज्यादा टेक्नोलॉजीज में किया जाता है। जितनी भी ये बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं वो सब यहाँ पर उसमें, जैसे लिथियम हो गया, लिथियम से क्या बनती है, लिथियम से हमारे जो फोन्स की, लैपटॉप्स की और ये जितने भी स्मार्ट डिवाइसेस हैं उनकी बैटरीज बनती हैं। तो इन सब की जो रेयर अर्थ मेटल्स हैं, एलॉयज हैं, इन सब का जो इंडिया में बहुत कम मिलता है। मैं आपको बता दूं, ये जो लिथियम है या कुछ भी है, रेयर अर्थ मेटल इंडिया में बहुत कम मिलते हैं। अभी रिसेंटली इसकी डिस्कवरी हुई है जम्मू कश्मीर के I think Ramban district है वहाँ का, वहाँ पे हुई थी, ठीक है, जम्मू कश्मीर में हुई, कर्नाटका में हुई, दैट्स इट. बल्कि हमारी रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा है और उसकी जो डिमांड बहुत ज्यादा है, सप्लाई उसकी बहुत कम है, तो हम लोग भी बाहर से उसको जो है अपने देश में ही उसका इम्पोर्ट करवाते हैं। अब अगर इस तरीके की चीजें होने लग गई, चाइना ने उस पर बैन लगा दिया, क्योंकि 90% जो है रेयर अर्थ मेटल का पूरा का पूरा जो उत्पादन होता है वो चाइना से होता है। अगर ये सब चीजें हो गई तो ये प्रॉब्लम्स बाकी सब कंट्रीज के ऊपर पड़ेंगी और ग्लोबली इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। रेयर अर्थ मेटल हैं कौन कौन से? Rare earth metal total 17 metals हैं जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और इलेक्ट्रॉनिक सब चीजों को बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। चाइना का इसमें डोमिनेंस है, तो हमारी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे काफी ज्यादा इम्पैक्ट पड़ सकता है, ठीक है। मोस्ट ऑफ द प्रोडक्ट्स हम लोग चाइना से ही इसको इम्पोर्ट करवाते हैं, फिनिश्ड फॉर्म में करवाते हैं, ठीक है। अब ऐसा हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स मिनिस्टर का कहना है कि हो सकता है अगर ये earth, rare earth technology China ban भी कर देता है तो हमारे ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, बट इससे, इससे ये फायदा हो जाएगा कि इंडिया में इस चीज को थोड़ा सा सीरियसली लेकर के इसकी जो माइनिंग होती है वो और ज्यादा करने लग जाएगी, लेकिन माइनिंग के भी अलग इम्पैक्ट पड़ते हैं एनवायरनमेंट पे, तो प्रॉज एंड कॉन्स बहुत ज्यादा है इसके ऊपर। अब वही है कि इसमें ये एक, एक सॉल्यूशन हो सकता है कि हमारी जो पेट्रोलियम और नेचुरल गैस की मिनिस्ट्री है वो एक अलग से डिपार्टमेंट बनाए जो कि अभी तक एग्जिस्ट नहीं करता था, department of rare earth metals. वो रेयर अर्थ मेटल्स सिर्फ इसी को डेडिकेट होके लार्ज अमाउंट में इनोवेशन करें और जाकर के माइनिंग एक्टिविटीज करके फैसिलिटीज को सेटअप करे, बाकी कंट्रीज से इसका लेसन ले और ये पता चले कि इसका जो पूरा नीड्स होती हैं, इसका जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होता है, इसकी माइनिंग होती है, वो किस तरीके से की जाती है। ऐसा तो है नहीं कि इंडिया में मिलेगा नहीं, जैसे जम्मू कश्मीर में मिला है, कर्नाटका में मिला है, और रीजन में भी हो सकता है, लेकिन वही है कि इसको एक तरीके से ढूँढने की जरूरत है, उसके लिए एक अलग से डिपार्टमेंट डेडिकेटेड होगा तो वो प्रॉपर तरीके से ढूंढ पाएँगे, राइट। तो ये थे हमारे इंपॉर्टेंट आज के आर्टिकल। बाकी आज के हमारे कुछ क्वेश्चंस हैं, जैसे कि PACS, primary agricultural credit societies, जो कि यहाँ पर एग्रीकल्चर के लिए सोसाइटीज बनाई गई हैं, जो बहुत कम पेपर वर्क के साथ हमारे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में हमारे फार्मर्स को ट्रेनिंग प्रोग्राम देके थोड़ा सा लिटरेसी प्रोवाइड करके कल्टीवेशन कैसे होती है, मिक्स्ड कल्टीवेशन कैसे होती है, साइमल्टेनियस कल्टीवेशन कैसे कर सकते हैं, ये सब चीजें सिखा सकते हैं, ठीक है। सिटी लेवल इंस्टीट्यूशंस बनाए गए हैं और उनको क्रेडिट भी दिया जाएगा, लोन भी प्रोवाइड किया जाएगा, लेकिन पेपर वर्क उनके लिए बहुत कम होगा, ठीक है। किसान क्रेडिट कार्ड जिन उनके पास ऑलरेडी है, किसानों के पास, उनको इसी के थ्रू यहाँ पर शॉर्ट टर्म क्रेडिट भी दिया जाएगा। तो इसके लिए एक सोसाइटी डेवलप की गई है जिसका नाम है primary agriculture credit society. Primary यहाँ पर मतलब है कि सबसे पहले अगर किसी भी फार्मर को लोन चाहिए तो वो यहाँ पर आकर के काम करे, ठीक है।
रूरल रेसिडेंट्स के साथ मिलके गाँव के जो लोग हैं, गाँव स्तरीय संस्थाएँ वहाँ पे रह करके काम करेंगे। ठीक है भाई, ये स्टेटमेंट्स रीड कर लेना। उसके बाद ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ये हम बहुत ज्यादा टाइम से न्यूज में चल रहा है कि इथेनॉल प्रोडक्शन भारत में हम लोग ज्यादा करने की कोशिश कर रहे हैं, राइट। कई बार बताया कि इथेनॉल प्रोडक्शन को इंक्रीज करना है, तो इथेनॉल प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए हमें शुगर केन जूस और शुगर सिरप पे बैन लगाना, राइट। तो सरकार ने भी यही चीज करी है अभी के सीजन के लिए गन्ना उत्पादन, और क्योंकि अभी का सीजन बहुत ज्यादा अनसर्टेनिटीज में रहा है due to climate change. Climate change की वजह से काफी प्रॉब्लम्स देखने को मिली हैं, क्योंकि बारिश बहुत ज्यादा अनसर्टेन रही है, मॉनसून अनसर्टेन रहा है, कई रीजन में बारिश सब दबा के हो गई, कईयों पे सूखा पड़ा है। तो इसकी वजह से जो हम लोग इथेनॉल ब्लेंडिंग की बात कर रहे हैं वो हमारा टारगेट रुक गया। तो अगर हम शुगर केन जूस और शुगर सिरप पे बैन लगा देंगे तो हमारा इथेनॉल प्रोडक्शन वापस टारगेट पे आ जाएगा, जो कि हम लोगों ने ये बोला है कि हम लोग 2025-26 तक इथेनॉल ब्लेंडिंग करना शुरू कर देंगे। अभी हम लोगों का इथेनॉल ब्लेंडिंग कितना है? 8%, केवल 8%। हमारा क्या टारगेट है कि 2025-26 तक आते आते 20% की इथेनॉल ब्लेंडिंग हो जानी चाहिए। तो ये बैन जो है वो अगर हो जाता है तो इस टारगेट को अचीव करने में हेल्प करेगा। ठीक है, तो ये वाले आर्टिकल्स हैं, इसमें सारी ऑलमोस्ट स्टेटमेंट ठीक ही लिखी हुई है, पढ़ सकते हो आप लोग। ठीक है, और आज का मेंस का क्वेश्चन भी उसी के ऊपर है, पीएसीएस के ऊपर। मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया हुआ है पीएसीएस का article. PACS is primary agricultural credit societies, ये मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया है कि क्या मीनिंग होता है इसका। इसी को आपको एक्सप्लेन करना है कि what exactly is PACS, primary agricultural credit society, जो कि फार्मर्स को हेल्प करेगी शॉर्ट टर्म लोन के लिए। लॉन्ग टर्म लोन नहीं देगा ये, शॉर्ट टर्म लोन देगा। और कोऑपरेटिव सोसाइटी है, लोन देना, उनको रीपे करवाना, उसको किस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए आगे, वो सब बताएँगे। इसमें एक सबसे ऊपर एक मैनेजमेंट होता है, चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, सेक्रेटरी और बाकी ऑफिस स्टाफ होता है। तो आपको रोल बताना है, रोल बताते हुए आपको स्ट्रक्चर भी एक्सप्लेन करना होगा अपने मेंस के आंसर राइटिंग में, क्योंकि रोल में सिर्फ आप उसका काम नहीं बताओगे, आप बताओगे ना कि these person are included, तो ये इस तरीके से काम करते हैं। ठीक है, तो पीएसीएस जो है यहाँ पर वो फार्मर के साथ क्लोजली रह करके उनको क्रेडिट देना, इनपुट देना, मार्केट में कैसे एडिशन कर सकते हैं, सप्लाई चेन को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, एफिशिएंसी, इफेक्टिवनेस, ये सब चीजें सिखाएँगे। और अपार्ट फ्रॉम this credit काम, क्रेडिट के काम के अलावा वो उनको सॉइल का हेल्थ, सॉइल की हेल्थ किस तरीके से इंक्रीज कर सकते हैं, जितने भी एग्रीकल्चर इंटर्न्स होते हैं उनको भी यहाँ पे कोलैबोरेट करके यहाँ पर उनके साथ भी काम उनको करना सिखाएँगे। फाइनेंशियल लिटरेसी भी सिखाएँगे, लेकिन इसमें पेपर वर्क कम होगा because बहुत से फार्मर्स हैं जो कि पेपर वर्क में उतने ज्यादा एफिशिएंट नहीं है। ठीक है, अब देखो मैं आपको एक छोटा सा एक, एक वो समझा रही हूँ, एक फ्लो चार्ट में। ये फ्लो चार्ट आपको काम आएगा इस टॉपिक को समझने में। देखो होता क्या है, कि हमारे यहाँ पे कोऑपरेटिव सोसाइटीज रन करती हैं और वो कोऑपरेटिव सोसाइटी क्रेडिट प्रोवाइड करती है। क्रेडिट मतलब लोन। तो दो तरीके की होती हैं, एक होती है रूरल लेवल पे, गाँव लेवल पे, ग्रामीण स्तर पे, एक होती है अर्बन, शहरी स्तर पे। ठीक है, अब अर्बन का मैं यहाँ एक्सप्लेन नहीं कर रही, पहले मैं रूरल का बता रही हूँ क्योंकि इनका कॉम्प्लिकेटेड। रूरल में क्या होता है, एक तो प्रोवाइड करती है शॉर्ट टर्म के लिए, मतलब कुछ समय के लिए, एक प्रोवाइड करती है लॉन्ग टर्म के लिए। देखो लॉन्ग टर्म के लिए तो बैंक ही दे सकते हैं ना, लॉन्ग टर्म के लिए तो ये नहीं प्रोवाइड होंगे। तो लॉन्ग टर्म के लिए बैंक हो गया, नाबार्ड हो गया, नाबार्ड का तो काम यही है, तो ये प्रोवाइड करते हैं। जबकि शॉर्ट टर्म के लिए क्या बनाए गए हैं, शॉर्ट टर्म के लिए बनाया गया है एक तो प्राइमरी एग्रीकल्चरल क्रेडिट सोसाइटी, जिसको अभी हम पढ़ रहे हैं पीएसीएस, एक बनाया गया है शॉर्ट टर्म के लिए स्टेट कोऑपरेटिव बैंक, ये है शॉर्ट टर्म। लॉन्ग टर्म के लिए बैंक्स जितने भी होते हैं, सहकारी बैंक हो गया, नाबार्ड के, के तहत बनाए गए काफी सारे बैंक होते हैं, तो वो सब बनाए जाते हैं। ठीक है, इस तरीके से शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म लोन यहाँ पे दे सकते हैं। गवर्नमेंट ने यहाँ पे बनाया जो कि ग्रास रूट लेवल पे काम करती है, पंचायत और विलेज लेवल पे ये काम करती है। ठीक है भाई, और ये पूरी जो सोसाइटीज हैं इसमें काफी ज्यादा अमाउंट में ये सोसाइटीज वर्क करती हैं और अच्छी खासी नंबर ऑफ सोसाइटीज एग्जिस्ट करती हैं आज के टाइम पे। ईस्ट रीजन में काफी ज्यादा अमाउंट में है, वेस्ट रीजन में भी काफी ज्यादा अमाउंट में है। और अगर मैं पूरे इंडिया की बात करूँ तो करीब करीब ये जो पीएसीएस सोसाइटीज हैं वो एक लाख सोसाइटीज हैं टोटल ऑलमोस्ट। ठीक है, मतलब 99,000 करीब है, तो आप एक लाख ही मान सकते हो ऑन एन एवरेज। और अगर मैं बात करूँ पूरे इंडिया में सबसे ज्यादा पीएसीएस सोसाइटीज कहाँ पे एग्जिस्ट करती हैं, if I talk about the complete India then Maharashtra tops in this. Maharashtra के पास 21,000 अराउंड सोसाइटीज है, जबकि जो और ज्यादा एग्रीकल्चरल स्टेट्स हैं वहाँ पे बहुत कम है, जैसे कि राजस्थान ओनली 6,000, जबकि राजस्थान का एरिया ज्यादा है, फार्मिंग एक्टिविटीज ज्यादा होती हैं। पंजाब है, फार्मिंग एक्टिविटीज बहुत होती है, बट सिर्फ 3,500 है। तो कुछ ऐसे रीजन है जहाँ पे बढ़ने की जरूरत है, वहाँ पे बहुत कम है एक्टिविटीज। ठीक है, तो ये भी आप बता सकते हो जो मैंने यहाँ पर डेटा आपको बताया है, और ये डेटा मैंने 2022 का बताया because 23 का डेटा अवेलेबल नहीं है, राइट। इसको कंप्लीट करना, कोई डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में पूछना। बाकी मिलते हैं अगले लेक्चर में। जय हिंद।